हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं टोमेटो सार इसे हम टोमेटो करी भी बोल सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यहां वे मैंने दो टमाटर बारी काट के लिए हुए है यह कच्छे टमाटर ही है आधा कटोरी किसा हुआ नारियल एक छोटा प्यास प्यास हमें कमी डालना है सिर्फ स्वार्थ के लिए डाल रहा हम प्यास चोटा चम्मच चोटा आधा चम्मच धना डाला यह टेस्ट बहुत अच्छा देता है दो लाल सुखी मिर्च दो से तिन लसुन की कलिया स्वादा नुसर अभी हम नमक डाले आधा चम्मच और आधा चोटा चम्मच लाल मिर्च पावडर यह थोड़ी ही डालनी है ने तो इसका तेख बहुत ही तीखा हो जाता है दो टमाटर के लिए मैंने आधा चम्मच ही लाल मिर्च पावडर यू दालेंगे इसमें पानी का पिलार तो इस्तमाल नहीं करने वाली हूँ अगर आपको लगे कि पानी डालना है तो सिफ आधी कटोरी ही पानी डालें यहाँ पर हमारी पेस्ट बनकर रेडी है अभी हम आगी की प्रोस्दस करते हैं यहाँ पर मैंने एक बरतन को गरम होने के ल बाई डाल देंगे और ये चार से पांच कड़ी कता है अभी अब इसमें जो पेस बनाई है वो डाल देंगे मैंने पीस्ते सब्सक्राइब पानी का बुर्टल भी इस्तमाल नहीं किया था तर्माटर में वैसे में पानी होता ही है अभी मैं इसमें आधा कट्वरी पानी राल रही हूं इसे अच्छे से एक दो मिनिट के लिए उबाला आने के लिए मेडियां प्लेंपे अभी रख देंगे दो मिनिट बाद अभी इसमें उबालाना शुरू हो गया है इसकी कंसिस्टेंसे भी एकदम बराबर है जादा पानी का इस्तमाल करेंगे तो यह सूप हो जाएगा इसका हमें सूपने सार बनाना है अभी मैं इसमें आधा चमत शक्र डाल देगे शक्र डालने के बाद 10 या 20 सेकंद हमें इसे इससे रखना है अभी मैं गैस का फ्लिम बन कर भी हुआ हमारा टोमेटो सार बनकर यहाँ पर अभी रेडी है मैक्सिमं 5-30 मिनिट लगते है इसे बनाने के लिए अगर कभी सब्दी खाने का मनना हो या ज़र्पट कुछ रेसिपी बनानी है तो आप यह जरूर ट्राइक करिए बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी है अपको यह मेरे रेसिपी कैसी लगी यह मुझे कमेंट में जरू किजिए और भी अच्छे अच्छी और इजी रेसिपी इसके लिए थैंक यू